हाँ, नमस्कार, मेरा नाम विनायक हावड़नाचे, मैं शास्य नगत में रहता हूँ मैं आपके सामने इसले आया हूँ, कि आज ये जो निवनिक की बाती चल रही है, आज अनेक पक्ष अपना काम नाम जमाने के लिए आया है, लेकिन आज तक जो पांस दागने करोना के करण, जो लोग तरस्त थे, त्रासिक थे, उन्हों को हेल्प करने के लिए आज तक कोई प मैं बोलता हूँ, कि भारतिय जन्ता पार्टी ने जो काम किया है, वो काम किसी भी पार्टी ने नहीं किया है, क्योंकि भारतिय जन्ती पकार जो काम है, वो लोगों की शेवा करना, ना कि लोगों का मेवा खाना, आज इस धर्ती पर हिंदुओं के लिए जो पार्टी जी र दोनाते आज चुनाव आ गया तो सामने आ रहे हैं जो आज इस दक्षिन एरिया के अंदर जो कॉंग्रेस पाटी से जो भी बैटे है उमेदवार वो आज तक हमको देखा नहीं ना उनका ना मालूम है क्योंकि कभी आये हैं नहीं है हमारे सामने ना हमारे एरिया के अंदर अंदर हमारे बाब लाड़के अभई जी पाटिल साफ उन्होंने घर-घर में जाके अपना साइकल भीरी करके हर एक घर में जाके उनकी समश्या सुनके उस समशन का विवलंग किया है हर परिवार को मिलके उनको कोई परिशन है तो उस परिशन को धूर किया हुआ है हम अभ काम बढ़ावा कर रहे हैं कि कॉंगरेस परिटी के आज तक कोई हमारे पास सदेश्य नहीं आया है ना कभी हमारी सदेश्य समश्या पूच्या है आज हम स्यासिम नगर के अंदर बड़े स्टाइल से चलते जो बारिश के अंदर कीचर होता था आज उन्होंने वहां पे रस किचर की वेशे हम गाड़ी एक किलूम्टर लंबा लगा के वहां से चलते जाते हैं यह हमारी दूबीदा सिर्फ जो दूर किया है तो सिर्फ भाजब पार्टी अमधार अभाईजी पार्टिल सहाब में इसलिए हम जो भी हम प्रसंचा करते हैं वह सिर्फ भारतिय जाता प उन्होंने अपना काम गाउंड पर दिखाना है उन्होंने आके समष्य सुनना है जनता को हेलप करना है 올 कि क्या करते है जो कुनाव करते हैं कि हमके हमारे जनता का mir good पुरा होने के लिह कि इसलिए हम अभी हम सिफ एक पाटी को चुनते हैं तो झांधिया-जंता पादे को चुनते हैं भारतिया प्रोम्हालं करेंगे उन्होंने भी雪 बहुत कुछ काम किया है यह किया ए aún किया है लेकिर हम उनके कि इंकाल नहीं कर रहे हैं उन्होंने भी बहुत काम किया हैं लेकिन कॉंग्रेस पटी ने बिल्कुल काम नहीं किया है थैंक यू